नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं ज्योतिषकार कमल आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने इस प्यारे YouTube channel AstroKamal में। दोस्तों, जमीन के धन से संबंधित हजारों प्रकार के मंत्र, हजारों प्रकार की साधनाएं इस धरती पर चलती है। आज मैं आपको एक ऐसी साधना बताता हूं जिससे जमीन में अगर धन है, देखो अगर माइल, अगर कोई स्टोन वगैरह है तो नहीं आएगा, धन होगा। अगर कोई मतलब जैसे बड़े पत्थर वगैरह हों, उनको आपको निकालना हो तो उनका तो आपको पता ही चलेगा खाली कि बड़े पत्थर इस जगह पर हैं या फलाने चीज़ इस, इस जगह पर है। लेकिन धन अगर हो, निधि अगर हो और वो निधि किसी की रखी हुई हो, रखी हुई होती है निधि, ऐसे तो आएगी कहाँ से? तो निधि जैसे किसी ने कोई घड़ा रखा हो, कोई कटोरदान रखा हो, कुछ भी रखा हो, तो वो रखा हुआ जो चीज़ होगा ना, रखी हुई किसी की रखी हुई चीज़, जैसे पत्थर तो किसी के रखे हुए नहीं होते, वो तो प्राकृतिक है, नेचुरल है। लेकिन बिना अप्राकृतिक रूप से जो चीज़ रखी हुई है, मतलब अपने हाथ से रखी हुई है, वो चीज़ का आपको पता भी चल जाएगा और वो चीज़ ऊपर भी आ जाएगी। आप जैसे जैसे मंत्र का जाप करते जाओगे वैसे वैसे चीज़ ऊपर आना शुरू होगी, आपको पता चलना शुरू होगा कि अब ये 20 फुट से 18 फुट आ गई, अब 17 आ गई, अब 15 आ गई, 14 आ गई, 13 आ गई, 3 फुट लास्ट, 3 फुट के ऊपर नहीं आएगी। 3 फुट तो आपको खोदना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कि आपके हाथ में आ जाएगी निकाल लो भैया, नहीं, 3 फुट तो आपको खोदना ही पड़ेगा। 3 फुट की जो दूरी है वो तो आपको खोदनी पड़ेगी। 3 फुट तक जमीन में दबे हुए धन को आप मंत्र शक्ति के द्वारा ऊपर खींच सकते हो। कैसे खींच सकते हो, उसका एक तरीका है। देखो, धन जो होता है ना, धन की इतनी आज मारामारी चल रही है कि एक आदमी के पास, कई लोग मेरे पास आते हैं, मैं कुंडली देखने का 1100 रुपये लेता हूँ। अगर जमीन के धन से संबंधित बात हो कि धन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कि इनकी किस्मत में है कि नहीं है, या साधनाओं से संबंधित कि कौन सी साधना इसको करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए, कौन सी करने से हानि है, कौन सी करने से लाभ है, उसके 2100 रुपये लेता हूँ और आम कुंडली देखने के 1100 रुपये लेता हूँ। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि लोगों के पास ऐसे ऐसे मतलब गरीब लोग इस धरती पर हैं कि उनके पास कुंडली दिखाने के 1100 रुपये तक नहीं होते। तो पैसा कितना इंपॉर्टेंट है उनको भी पता है कि पैसा नहीं होने की वजह से हमारा काम नहीं हो रहा है, और पैसा नहीं होने की वजह से ही काम नहीं होता है, इसमें क्या कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमारा काम भी पैसा नहीं होने की वजह से अटकता है। पैसा आज बड़ा कीमती है और बहुत ज़्यादा ज़रूरत पैसे की धरती पर है। अगर आपके ज़मीन में धन है और आपको ज़रा सा भी अंदेशा होता है तो आज मैं जो साधना बताऊंगा फ्री बताऊंगा, एकदम निःशुल्क है, आप आराम से कीजिए, मुझसे मत पूछिएगा वापस, क्योंकि मुझसे पूछोगे तो पैसा लगेगा। आप मुझसे मत पूछिए, सीधा इस साधना को कीजिए, आपको लाभ होगा भगवान की कृपा से। मैं वो साधना आपको बताता हूँ। शिवरात्रि के जो शिवरात्रि आती है, शिवरात्रि के तेरह दिन के भीतर भीतर कोई आदमी मर जाता है, यानी एकम से लेकर के त्रयोदशी तक कोई आदमी मर जाता है, उस आदमी की जो चिता की राख होती है वो चिता की राख आप थोड़ी सी लेकर के अपने पास रखिए। शिवरात्रि, महाशिवरात्रि के दिन आपको जब शंकर शंकर भगवान की पूजा हो तो थोड़ी सी राख आपको ले जानी है और थोड़ी सी राख उसमें से आपको शिव जी पर चढ़ा देनी है। बिल्कुल सरल काम है। अब आप वहां से जागरण वागरण कुछ भी हो वहां से आ जाइए। बारह बजे के आसपास आपको अपने घर में, फिर अपने घर में नहीं, ये जो राख लाए हो राख भी बाहर ही रहेगी घर से, घर में मत लेके जाना, कहीं एकांत स्थान हो उस स्थान पर छुपा करके रख देना, या फिर कोई ऐसा कमरा वमरा ले लेके रखा हो जो बिल्कुल सुनसान में हो या फिर जंगल हो कहीं, वहाँ इस साधना को किया जा सकता है, अपने घर में नहीं किया जा सकता, इस बात का ध्यान रखना। वहाँ जाकर के आपको अब क्या करना है, वहाँ जाकर के आपको थोड़ा सा शुद्ध जल लेना है, गंगा जल वगैरह ऐसा कुछ शुद्ध जल लेना है, वो आप उस राख में हल्का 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 मिला करके उसको ऐसे लुगदी टाइप बना लो और लुगदी टाइप बना करके उसकी एक शिवलिंग बनाना है। शिवलिंग बना करके उसकी पूजा करनी है। पूजा कैसे करनी है, लिक्विड तो उस पर चढ़ेगा नहीं, ध्यान रखना। तो सूखी जो चीज़ें होती है वो आप उन पर चढ़ा सकते हो, है ना, सूखी चीज़ें कोई भी चढ़ा सकते हो और दूर से उनको भोग दिखा सकते हो। वो शिवलिंग आपका बनेगा, भूतेश्वर शिवलिंग बनेगा। इस शिवलिंग से आपको सिद्धि प्रकट होगी। अब क्या करना है, आपने अच्छी तरह से पंचोपचार या षोडशोपचार जैसे आप पूजा जानते हो वैसे पूजा कर ली, और पानी वानी थोड़ा दूर ही रखना, नहीं तो जो शिवलिंग बनाए वापस गल जाएगा, आपका शिवलिंग खराब हो जाएगा तो आपकी साधना होगी नहीं। तो शिवलिंग खराब नहीं हो इसलिए आप अच्छी तरह से इसकी पहले देखभाल कर लें कि किस किस चीज़ को चढ़ाने से क्या क्या होगा। लिक्विड चढ़ाना नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। जो सूखी चीज़ें हों वही आप चढ़ा करके पूजा करें, बेलपत्र वगैरह ऐसे चढ़ा करके आप पूजा करें, धूप दीप अगरबत्ती नैवेद्य वगैरह सब चढ़ा दें। और अब वहाँ से आपकी पूजा शुरू होती है रात बारह बजे से। रात बारह बजे से आपकी पूजा शुरू होगी। हम्म, तीन दिन ये पूजा चलेगी, तीन दिन आपकी पूजा चलेगी और तीन दिनों में आपको इक्कीस हजार मंत्रों के जाप करने हैं। तीन दिन में इक्कीस हजार मंत्रों के जाप करने से पहले इस बात को अच्छी तरह से नोट कर लेना कि आपको दिशा बंधन करना है, आपको देह बंधन करना है, आपको अपना सुरक्षा घेरा लगाना है, आपको अपना आसन कीलना है। ये सब अच्छी तरह से कील काल करके फिर बैठना, वरना जिसकी आप मिट्टी लेके आए हो वो प्रेत बना है ना, तो आपकी हालत बिगाड़ देगा, साधना में आपको मतलब नानी याद दिला देगा। तो आप इस प्रकार से इस साधना को कीजिए। इक्कीस, इक्कीस हजार मंत्रों का तीन दिन में आपको रुद्राक्ष की पुरानी माला से जाप करना है। रुद्राक्ष की प्राचीन को पुरानी माला हो किसी के पास तो पुरानी माला तीन दिन के लिए ले आइए, उसी माला से आपको जाप करना है। जितनी नई माला होगी उतना जाप में दिक्कत आएगी, जितनी पुरानी माला होगी, किसी की जपी हुई पहले खूब जपी हुई खूब जपी हुई, वो माला आप लेकर के आइए, जो मन के भी घिस चुके हों काफ़ी, ऐसे ऐसी कोई माला आप लेकर के आइए, उसी माला से आपको जाप करना है। जाप आपको उत्तर दिशा की तरफ मुख रख के करना है, ध्यान रखना। ऐसी साधना प्राय दक्षिण मुखी होती है, लेकिन यह साधना उत्तर मुखी है। उत्तर दिशा की तरफ मुख रख करके आपको साधना करना और साधना काल में सरसों के तेल का दीपक और लोबान की या फिर गूगल की धूप निरंतर जलती रहनी चाहिए।
आपकी ये साधना चालू हो गई। अब आप साधना करते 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 जो तीन दिन आए, तीन दिन के अंदर आपको गजब के अनुभव इसमें होंगे। बुरी शक्तियां, प्रेतात्माएं आपको उठाने की पूरी कोशिश करेगी, लेकिन आप अगर निष्फिक्र होकर के इस साधना को कर लेते हैं, निडर होकर के कर लेते हैं, साहसी होकर कर लेते हैं, उठते नहीं है, किसी से डरते नहीं, जब तक रक्षा घेरा है तब तक आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप आराम से अंदर बैठे रहो और अंदर बैठ करके साधना करो। यदि किसी की किडनी विडनी की प्रॉब्लम हो तो वो इस साधना को मत करना, क्योंकि पेशाब वगैरह आप करने बीच में नहीं उठ सकते। बैठ गए मतलब बैठ गए। अब जब तक आपका आखिरी मंत्र पूर्ण नहीं होगा तब तक आप भूतेश्वर को मंत्र समर्पित किए बिना उठ नहीं सकते। संकल्प लेकर के आपको साधना करनी पड़ेगी और हर बार आपको मंत्र के जो जाप कर्म होते हैं वो आपको भेंट करने पड़ेंगे। दोस्तों, इसमें जो मंत्र काम आएगा वो मंत्र आज मैं आपको खुला बता देता हूँ। मंत्र आएगा भम भूतेश्वराय भूगर्भ निधि दर्शय दापय ह्रीम भम फट, है ना। इस मंत्र का प्रयोग करके और आप तीन दिन तक इस साधना को करें। तीन दिन में बल भोग आपको बराबर देना है। नींबू की आपको बलि देनी है, ध्यान रखना। नींबू हर बार साधना करने के बाद में काट करके थोड़ा सा तसले में आग जला करके और थोड़ा सा घी वगैरह ऐसा होम करके या ये सरसों का तेल होम करके उसमें नारियल होम करके और एक नींबू काट करके उसमें आपको निचोड़ना है। इस बात का खासम खास ख्याल रखें, तीनों दिन ऐसा करना है। तीनों दिन ऐसा करोगे तो जो प्रेत शक्तियां होती है वो आप पर प्रसन्न हो जाएगी और आपको अपनी ऐसी सिद्धि देंगी जिससे आपको इस मंत्र का जैसे जैसे आप वहां जाप करोगे जहां धन होगा तो धन का पता भी चल जाएगा आपको कहाँ है। और आप जैसे जैसे जाप करोगे उस स्थान पर थोड़ी सी शमशान की मिट्टी बिखेर करके आप अगर जाप करोगे तो जो भूगर्भ निधि है वो ऊपर आना शुरू हो जाएगी। यदि कहीं अंदर है, दफन है, तो सभी वो कोशिश करेगी बाहर आने की, वरना आपको उसका समाचार मिल जाएगा कि उसके ऊपर एक ऐसी चट्टान है कि वो आ नहीं सकती है या कुछ ऐसा कारण है, तो आपको सब सब, सब उसके बारे में पता चल जाएगा। दोस्तों, इस प्रकार से आप भूगर्भ की निधि को निकाल करके जगत कल्याण के अच्छे अच्छे कार्य कर सकते हो। लेकिन भूगर्भ निधि का एक बात का खास ख्याल रखना कि एक तो इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए गुप्त धन के बारे में, और दूसरा इस धन को आप सवा साल तक खर्च मत करना, सवा साल तक एकदम गुप्त ही रखना, किसी किसी भी कान में ये पता नहीं चलने देना कि आपकी ज़मीन में धन निकला है। सवा साल बाद में हाँ दस प्रतिशत इनमें से निकाल करके चुपके से आप एकदम बिना किसी नाम के डोनेशन करना, गायों में और जो कोई गरीब की कन्या की शादी करवानी है तो चुपचाप गोपनीय दान करना, अपने नाम से मत करना, ये किसी के भी नाम से मत करना, या शंकर भगवान के नाम से कर देना, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है कि रसीद अगर कहीं कटानी पड़े तो शंकर भगवान के नाम की कटवा लेना और आप शंकर भगवान के नाम की रसीद कटवा करके ही दान करना। और आप जब ये थोड़ी सी जो भभूत है, थोड़ी सी जो राख है चिता की, शंकर भगवान पर अर्पित करोगे ना, तो उस समय शंकर भगवान से आप वरदान मांग लेना कि भूतेश्वर भगवान शिव, मुझ पर कृपा करो कि मुझे भूगर्भ निधि को खींचने और भूगर्भ निधि को देखने की शक्ति प्राप्त हो जाए और मैं हमेशा इस शक्ति से उन्नत और अच्छे अच्छे काम करूं, समाज उपयोगी काम करूं। हे भगवान, मुझे ऐसा आशीर्वाद दो। ऐसा बोल करके फिर आप इस साधना को करेंगे तो आपकी साधना सौ प्रतिशत सफल होगी और भगवान की कृपा भी आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और यदि पहली बार हमारे चैनल पर आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना, पास में जो बेल आइकॉन का बटन है वो दबा देना ताकि हमारे ज्ञानवर्धक जानकारी पूर्ण वीडियो सबसे पहले आपके पास आ सके। जय भोलेनाथ की दोस्तों।